नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है एक बार फिर आप लोगों का हमारे इस YouTube channel CAREER GUIDANCE WITH VISHAL MEGHANI पर। मेरे प्यारे दोस्तों, सबसे पहले आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया हमारे ये वीडियो देखने के लिए। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं SSC JE के एग्जाम के बारे में। SSC JE दोस्तों, staff selection commission junior engineer दोस्तों, जिसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन आप लोगों को जल्द ही देखने के लिए मिल जाएगा। As per the official website दोस्तों, SSC JE का जो वैकेंसी है वो ट्वेंटी सिक्स ऑफ जुलाई को रिलीज किया जाएगा, राइट दोस्तों। और इसके लिए कौन-कौन एलिजिबल है, तो यहां पर दोस्तों आप देख सकते हैं, यहां पे डिप्लोमा एंड डिग्री होल्डर्स इस वैकेंसी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। Basically civil, mechanical and electrical branches के लिए यहां पर वैकेंसीज रिलीज होगी। तो आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं इस SSC JE exam का कंप्लीट सिलेबस। अगर दोस्तों आप लोग इस वैकेंसी के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो सबसे पहला स्टेप आप लोगों के लिए क्या है कि आप लोगों को कंप्लीट सिलेबस इसका पता होना चाहिए। तो इसके पेपर कैसा होता है, पेपर वन जो होता है, पेपर टू जो होता है, उसका सिलेबस क्या-क्या होता है, कैसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, इसकी तैयारी कैसे करनी है, कौन से बुक्स रेफर करने हैं, तो सारी चीजें दोस्तों डिटेल में हम डिस्कस करने वाले हैं आज के इस वीडियो में। सबसे पहले अगर हम यहाँ पे देखें दोस्तों, आपके सामने लिखा हुआ है SSC JE का दोस्तों ऑफिशियल नोटिफिकेशन कब आएगा, तो ट्वेंटी सिक्स ऑफ जुलाई को रिलीज होने वाला है दोस्तों। ओके, इसके लिए लास्ट डेट ऑफ एप्लीकेशन क्या रहेगा, सिक्सटीन्थ अगस्त। ये सारी बातें ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर मेंशन की गई हैं, मैं वहीं से आप लोगों को देखकर बता रहा हूं, ठीक है। साथ साथ दोस्तों यहाँ पे एडमिट कार्ड कब आएगा और आपका एग्जाम कब होगा ये भी बताया गया है। तो आपका एडमिट कार्ड दोस्तों लगभग सितंबर में आएगा और आपका जो एग्जाम होगा वो नाइन्थ टू इलेवन अक्टूबर तक हो जाएगा, ठीक है। तो ज्यादा समय आप लोगों के पास नहीं है, July is almost to end, August सितंबर दो ही महीने आप लोगों के पास बचते हैं। अगर आप इस वैकेंसी के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आज इस वीडियो में इसका पूरा सिलेबस जानिए और आज से ही तैयारी में आप लोग लग जाइए दोस्तों, ठीक है। चलिए, ये जो एग्जाम का डेट दिया है ना, ये प्री एग्जाम का डेट दिया है दोस्तों। SSC JE के दो एग्जाम्स होते हैं, प्री एंड मेंस, ठीक है। और दोस्तों प्री एग्जाम जो होता है वो ऑब्जेक्टिव नेचर का होता है और प्री एग्जाम में आप लोगों को हेल्प करने के लिए हमने यहां पर आप लोगों के लिए इसी यूट्यूब चैनल के ऊपर एक लेक्चर सीरीज भी शुरू की है दोस्तों, जिसमें हम आप लोगों को ऑब्जेक्टिव्स के, अ, जो, अ, अलग-अलग टेक्निकल सब्जेक्ट के जो ऑब्जेक्टिव्स हैं वो यहाँ पे सॉल्व करवाते हैं और साथ-साथ उनके कॉन्सेप्ट्स भी हम आपको क्लियर करवाते हैं। तो अगर आप भी SSC JE की तैयारी करना चाहते हैं तो इन लेक्चर सीरीज को आप जरूर देखिएगा जो इसी यूट्यूब चैनल के ऊपर अपलोड की गई है, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं दोस्तों SSC JE के सिलेबस की, तो जैसे मैंने आप लोगों को बताया दोस्तों, SSC JE के दो पेपर होते हैं, paper one and paper two. Paper one जो दोस्तों होता है वो आपका होता है 200 मार्क्स का, 200 मार्क्स का होता है दोस्तों आपका पेपर वन, 200 मार्क्स का, और ये ऑब्जेक्टिव नेचर का होता है दोस्तों। 200 मार्क्स के लिए आपको 200 क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, ठीक है। Each question carry the one marks और टाइम ड्यूरेशन जो होता है दोस्तों आप लोगों के लिए टू आवर्स का, मतलब 120 मिनट में दोस्तों आप लोगों को 120 मिनट में दोस्तों 200 क्वेश्चन सॉल्व करने पड़ते हैं। समय काफी कम होता है। इस 200 मार्क्स के लिए अंदर आपको क्या क्या पूछा जाता है तो हम देख रहे हैं यहाँ पे, तो 50 मार्क्स के लिए आपको पूछा जाता है जनरल अवेयरनेस दोस्तों। 50 मार्क्स के लिए आपको क्या पूछा जाता है, जनरल अवेयरनेस। उसके बाद दोस्तों 50 मार्क्स के लिए आपको पूछा जाता है जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग दोस्तों, ठीक है ना। 50 मार्क्स के लिए क्या आता है, जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग आता है। एंड रिमेनिंग 100 मार्क्स के लिए दोस्तों, 100 मार्क्स किसके होते हैं, टेक्निकल के, ठीक है ना। टेक्निकल जिस भी ब्रांच से आप अप्लाई कर रहे हैं, अगर आप अप्लाई कर रहे हैं दोस्तों यहाँ पे सिविल ब्रांच से, इलेक्ट्रिकल से या मैकेनिकल से, जिस ब्रांच से अप्लाई कर रहे हैं उस ब्रांच का टेक्निकल आपको पूछा जाएगा। सो 100 मार्क्स का टेक्निकल एंड 100 मार्क्स का नॉन टेक्निकल, इस तरह से 200 मार्क्स का आपका पेपर होता है प्री। और जब आप प्री पेपर दोस्तों क्वालिफाई करते हैं ना, तभी जाके प्री पेपर आपका क्वालिफाइंग नेचर टाइप होता है दोस्तों। अगर आप प्री एग्जाम इसका क्वालिफाई करते हैं तभी जाके आप मेंस एग्जाम इसका दे पाओगे, ठीक है। मैंने दोस्तों SSC JE एग्जाम बिल्कुल क्लियर किया हुआ है, प्री भी निकाला है मैंने और मेंस भी मैंने इसका क्लियर किया है। लेकिन हाँ, मैंने जो प्री एग्जाम, मैंने जो एग्जाम क्रैक किया था ये 2012 की बात है, साल 2012 में दोस्तों। उस समय प्री और मेंस दोनों एक ही दिन कंडक्ट किए जाते थे। पहले प्री होती थी मॉर्निंग में और आफ्टरनून में मेंस होती थी, लेकिन अब पैटर्न चेंज हो गया है। अगर आप प्री क्वालिफाई करेंगे तभी आप मेंस एग्जाम दे पाएंगे। मेंस एग्जाम तो दोस्तों आपका होता है ये पूरा 300 मार्क्स का होता है, जिसके लिए समय कितना दिया जाता है, टू टू आवर्स का, राइट। प्री एग्जाम आपका ऑब्जेक्टिव टाइप होता है, इसमें आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस दिए जाते हैं। यहां पर नेगेटिव मार्किंग भी होती है दोस्तों, वन फोर्थ मतलब 0.25 नेगेटिव मार्किंग होती है। अगर क्वेश्चन गलत हुआ तो 0.25 मार्क आपका डिडक्ट किया जाएगा। लेकिन वहीं जो दोस्तों आपका मेंस एग्जाम होता है, मेंस एग्जाम जो कि 300 मार्क्स का होता है, ये आपका डिस्क्रिप्टिव टाइप का होता है। इसमें आपको पेपर लिखना पड़ता है दोस्तों। 15-15 मार्क के क्वेश्चन आते हैं, 10-10 मार्क के क्वेश्चन, 20-20 मार्क के क्वेश्चन यहाँ पे आप लोगों को पूछे जाते हैं दोस्तों, ठीक है ना। ये डिस्क्रिप्टिव नेचर का पेपर होता है, ठीक है। अब थोड़ा सा जानते हैं इसका दोस्तों डिटेल सिलेबस, ओके, क्या क्या आपको डिटेल में पढ़ना है थोड़ा सा ये भी हम यहाँ पे जानते हैं। तो देखिए दोस्तों, पेपर वन की अगर बात करें तो मैंने आपको बताया पेपर वन में आपको तीन चीजें आती हैं। एक तो general intelligence and reasoning for 50 marks, general awareness for 50 marks, साथ साथ दोस्तों technical subject of relevant branch for 100 marks दोस्तों।
तो जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग का ये डिटेल सिलेबस आप लोगों के सामने दिया हुआ है दोस्तों, इसके बाहर कुछ भी नहीं आएगा। ओके, इसका आप चाहे तो स्क्रीनशॉट निकाल सकते हैं, मैं इसको पढ़ूंगा नहीं एक एक करके। नेक्स्ट दोस्तों अगर हम बात करते हैं जनरल अवेयरनेस के अंदर क्या क्या पूछा जाता है, तो उसका भी डिटेल सिलेबस आप लोगों के सामने यहाँ पर स्क्रीन पे है, तो आप चाहे तो उसका स्क्रीनशॉट निकाल सकते हैं। नेक्स्ट दोस्तों अगर हम बात करते हैं ऑब्जेक्टिव, ओके, जो आपका हंड्रेड मार्क्स का टेक्निकल होता है, तो उसका मैकेनिकल का सिलेबस दोस्तों यहाँ पे दिया गया है। मैकेनिकल के अंदर आपको कौन कौन से टॉपिक्स पढ़ने हैं, ये सारे टॉपिक्स डिटेल में यहाँ पर मेंशन है। आप चाहें दोस्तों इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए दोस्तों, ठीक है ना, ओके, या वीडियो पॉज करके आप पढ़ भी सकते हैं इसको। नेक्स्ट दोस्तों यहाँ पे बात करें अगर, तो पेपर वन के अंदर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट होता है। हम पेपर टू के बारे में भी डिस्कस करेंगे अभी आपको, पेपर टू का भी मैं आपको डिटेल सिलेबस यहाँ पे बताऊंगा, उसको जरूर देखिएगा, क्या क्या इंपॉर्टेंट बातें मैं आपको बताऊंगा यहाँ पे, ठीक है। लेकिन हाँ, पेपर वन या पेपर टू की आप अगर तैयारी कर रहे हैं दोस्तों, तो उसके अंदर ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है। कौन सा? थर्मोडायनेमिक्स। थर्मोडायनेमिक्स इस सब्जेक्ट को दोस्तों पूरा डिटेल में मैंने पढ़ाया हुआ है, इसी यूट्यूब चैनल के ऊपर ये पूरे के पूरे लेक्चर्स आप लोगों को मिल जाएंगे। हाँ, पूरे लेक्चर्स अभी तक अपलोड नहीं हुए हैं इसके, लेकिन हमने शेड्यूल कर दिए हैं ऑलरेडी, पांच या छह लेक्चर इसके ऑलरेडी अपलोड है। डेली इवनिंग फाइव में एक लेक्चर अपलोड किया जाता है, जिसकी टाइम ड्यूरेशन सब, तो ये पूरी लेक्चर सीरीज आप लोगों को यहां पर इस चैनल पर देखने के लिए मिल जाएगी। अगर आप एक बार ये लेक्चर सीरीज देख लेते हैं तो चाहे आपका प्री एग्जाम हो चाहे मेंस एग्जाम हो दोस्तों, उसमें थर्मोडायनेमिक्स का एक भी ऐसा क्वेश्चन आपका नहीं होगा जो छूटेगा। पूरा का पूरा आप थर्मोडायनेमिक्स वहां पर सॉल्व करके आएंगे, ये मेरी गारंटी है दोस्तों। इतना बढ़िया तरीके से, इतना डिटेल में मैंने यहां पर पढ़ाया है और ये पूरी की पूरी लेक्चर सीरीज आप लोगों के लिए फ्री है, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम यहाँ पे बात करते हैं दोस्तों पेपर टू की, तो पेपर टू दोस्तों आपका डिस्क्रिप्टिव नेचर का होता है, पूरा 300 मार्क्स का पेपर होता है और इसी पेपर के ऊपर डिपेंड करता है आपका सिलेक्शन दोस्तों। आपको अगर सिलेक्ट होना है SSC JE में तो ये पेपर आपको निकालना पड़ेगा। हाँ, यहां पर किसी प्रकार की निगेटिव मार्किंग नहीं होती है, यहां पर आप लोगों को न्यूमेरिकल्स भी आते हैं और डिस्क्रिप्टिव थ्योरी क्वेश्चंस भी यहाँ पे पूछे जाते हैं दोस्तों। नेक्स्ट इसका सिलेबस क्या है, तो बेसिकली ये पांच मेन टॉपिक हैं, जैसे theory of machine and machine design, engineering mechanics and strength of material, thermal engineering, thermodynamics जिसको हम कहते हैं। दोस्तों यहां पर देखिए, आप अगर थोड़ा गौर करेंगे ना तो यहां पर थर्मल इंजीनियरिंग बोला गया है, लेकिन इसके अंदर डिस्क्रिप्टिव, इसका अगर डिटेल सिलेबस आप देखोगे, जो कि थोड़ी देर में हम देखने वाले हैं, तो आप देखोगे इसके अंदर सारी चीजें पूछी जाती हैं। Otto cycle, diesel cycle, Rankine cycle, मतलब आईसी इंजन भी आ गया, पावर प्लांट भी आ गया दोस्तों इसके अंदर, आरएसी भी आ गया इसके अंदर दोस्तों, थर्मोडायनेमिक्स भी आ गया, कंप्रेसर भी आ गया, सब कुछ इसके अंदर आ गया दोस्तों। तो इसका डिटेल सिलेबस थोड़ा मैं अभी आपको बताऊंगा। नेक्स्ट आपका फ्लूइड मैकेनिक्स एंड मशीनरी है एंड प्रोडक्शन इंजीनियरिंग। तो ये पांच मेन टॉपिक हैं। इसका डिटेल सिलेबस क्या है तो यहां पर आप देख सकते हैं, theory of machine and machine design का डिटेल सिलेबस यहां पर दिया हुआ है दोस्तों, कौन कौन से टॉपिक्स आपको प्रिपेयर करने हैं।
ये सारा सिलेबस जो मैं आप लोगों को यहाँ पे बता रहा हूं ये ऑफिशियल वेबसाइट पे अवेलेबल है, आप वहां पे जाके भी चेक कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम देखें दोस्तों engineering mechanics and strength of material का ये डिटेल सिलेबस है, आप इसको एक बार देख सकते हैं, इसका स्क्रीनशॉट निकाल सकते हैं दोस्तों। नेक्स्ट आप ऑब्जर्व करिए थर्मल इंजीनियरिंग, जिसको थर्मोडायनेमिक्स कहते हैं, तो properties of pure substance, PVTS diagram, pure substance, सब कुछ यहां पर दिया है दोस्तों। देखिए कितना वास्ट सिलेबस है पूरा इसका, ठीक है ना। कहने को सिर्फ थर्मल इंजीनियरिंग है, लेकिन दोस्तों थर्मल इंजीनियरिंग के अंदर पावर प्लांट भी आ जाता है इसका, आरएसी भी आ जाता है इसके अंदर दोस्तों, आईसी इंजन भी आ जाता है, कंप्रेसर भी आ जाता है, सब कुछ इसके अंदर उन्होंने ठूस दिया है। नेक्स्ट दोस्तों आपका क्या है यहाँ पे थर्मोडायनेमिक्स का और ये डिटेल सिलेबस है, पूरा एक पेज पे आया नहीं तो दूसरी पेज पे भी मैंने लिया हुआ है। नेक्स्ट दोस्तों बात करें फ्लूइड मैकेनिक्स एंड मशीनरी का ये डिटेल सिलेबस है, आप चाहें तो इनके स्क्रीनशॉट्स निकाल के आप अपने पास रख सकते हैं दोस्तों। ओके, नेक्स्ट ये प्रोडक्शन इंजीनियरिंग का डिटेल सिलेबस आप लोगों के सामने यहां पर है दोस्तों, ठीक है। ओके, तो दोस्तों यहां पर हमने SSC JE का डिटेल सिलेबस डिस्कस किया। जल्द ही इसका वैकेंसी भी आ जाएगा, जैसे ही इसका वैकेंसी रिलीज होता है उसके ऊपर भी मैं वीडियो बनाऊंगा कि कौन सी पोस्ट के लिए कौन कौन एलिजिबल है, क्योंकि बहुत सारी पोस्ट के लिए यहां पर वैकेंसी निकलती है। कौन सी पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं, कौन सी पोस्ट के लिए आप अप्लाई नहीं कर सकते हैं, किसके लिए डिप्लोमा चाहिए, किसके लिए डिग्री चाहिए, किसके लिए एक्सपीरियंस चाहिए, किसके लिए एक्सपीरियंस नहीं चाहिए, सारी बातें मैं आप लोगों को डिटेल में बताऊंगा, ठीक है। फिलहाल दोस्तों ये वीडियो देखने के लिए आप लोगों का वापस एक बार बहुत बहुत शुक्रिया। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज हमारे इस वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, साथ साथ ये वीडियो अपने उन दोस्तों के साथ भी शेयर करिए जो SSC JE की तैयारी करना चाहते हैं, और इसी तरह की जानकारी पाते रहने के लिए हमारे इस चैनल को जरूर आप लोग सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं दोस्तों हमारे अगले वीडियो में, तब तक आप लोग पढ़ाई करते रहिए, अपनी तैयारी करते रहिए।